हेलो फ्रेंड़्स यह है DSD Gearbox इसका हमने तेये लोगोर निकाल दिया है आपने देखा भी फिल्टर खोला हुआ है तो इसका कलच बदलना है कलच तो अब इसके कलच का देखते हैं तो यह है और फंक की रोड होती है यह यह होती है, all pump को चलाती है, इस gear बक्से में all pump होता है, पीछे की साइड में, तो इसको में लगा देता हूँ, यह गुमाता है इस तरह से, और यह है, draps out 1, draps out 2 है, यह draps out 2 है, draps out 1 है, तो इसमें आब कलच फिट करते हैं, इसको सीधा करके, तो यह जैसे देखा आपने, इसको चाहिए इस रोड को पहले लगा दो, या बाद में लगा दो, कोई problem नहीं है, यह वाली रोड, यह वाल पम की रोड है, तो अब हम इसका कलच, इसके सफाई उफाई पूरी हो गई है, इसका तेल पूरा निकालना पड़ता है, तब जाकर के कहीं कलच खुलता है, तो यह मैं इसका कलच लगा रहा हूं, इसको मैं नया लगा रहा हूं, तो अब इस तरह से इसको बिठा देंगे इस तरह से हम इसको बिठा देंगे और अब हम इसमें लगाएंगे इसका लॉक लगाएंगे इसका यह लॉक का नापना पड़ता है इसमें इसमें दो चीज कई उच करते हैं एक तो डैल गेज और एक बरनियर केलिपर दो चीज़ का यूज़ करके इसको हम नापते हैं पर हम इसको ऐसा ही नाप लेंगे इसमें प्ले नहीं होनी छाइए जो वाजसर लगाएंगे ये धोनों वाजसर तो ये मोठी है हम दूसरी लगाएंगे अब चेक करते है रखारे तो अब ही मैं इसमें नाप करके वास्तर लगाता हूँ तो यह है हमारे पास यह जो है यह दो एमेम के असपास है का है यह आप प्रोपर आ रहा है इसमें मैं इसी को लगा दूँ इसमें इसमें प्ले नहीं होनी चाहिए जब भी जो भी लॉक लगाए है इसमें बर्नियर केलीपर से नाप ले या फिर इसकी मुटाई नाप करके ही लगाए लूज नहीं होनी चाहिए इसमें अब मैं इसको यहाँ फिक्स कर दूँगा और इसको मैं थोड़ा सा घुमा देता हूँ इदर को अब वो यह हो गया है फिक्स तो अब मैं इसकी प्लेट लगाँगा उपर वाली इसका टूल भी होता है लेकिन वो टूल हमारे पास था नहीं तो मैं इसको टूल के बिना जो कलश फिट करते हैं साइड में टूल लगाते हैं तब जाकर कि यह आराम से बैठता है लेकिन मैं इसको बिना टूल के लगा रहा हूं तो अब इसका प्लेट इस तरह से उठा लेंगे अब मैं इसको बठा दूँआ हैं यहां से अब क्या है मैं इसके लॉक लगाऊ ओँगा यहां पर इसमें मैं इस लॉक को यहां पर रख़ूँगा आपको बैं अभी दिखाता हूं यह ओली का मार्क दिखाया मैंने यहां से सुरुआत करूँगा और यहां से बिठाता हुआ बिठा दूँगा इसको पूरा अच्छी तरह से चारू तरफ तो इस तरह से बिठा देंगे हैं और अगर कोई देशे कम बैठता है तो इसको हम पेठकत से भी इसको चारों किनारों पर जहाँ जहां फसता है इसको पेठकत से दबा सकते हैं सही से फस जाएए यह अब ही मैं देखाता हुआ हूँ इसको पेठकत से चारों तरफ से कर देंगा अब मैंने ये सारे लॉक बैठा दिये हैं अब मैं इसका लगाने के लिए एक टूल की चुरूत पड़ती है जो यहां सील होती है उसमें सील को अराम से बैठने के लिए पता चला के सील बैठी नहीं तो ओल लेकिज होने का ड़र रहता है तो मैंने इस कवर को भी लगा दिया यह देख लो आप इसका लॉक भी लगा दिया इसका गियर ओय अगर यहां खुला हुआ है तो साइड एकसल की साइड से यहां से डाल सकत हैं और यह है टूल हमारे पास यह इसको बैठाने के लिए तो इसका यूच किया था मैंने और अगर गियर ओयल चेंज करना है पूरा तो आप एक हमारी वीडियो देख सकते हैं